बच्चो जैसा कि पूरू नियोजित था आज दोपेर बारा बजी के लगभग मैं कहीं बच्चों के साथ जीपीओ चोराए से MPPSC लोग सवाएक तक मोन मार्च के लिए निकले सबसे पहले आज की कुछ फिटेजिस हैं जो आप देख सकते अपनी स्क्रीन पर जैसा कि आपने स्क्रीन पर देखा आज जो कि पूरू नियोजित था एक प्रियास जो कि हमारी तरफ से अंतिम प्रियास था मैं बार बार इस शब्द को दोहराओं को अंतिम प्रियास था उसका क्या मतलब आपको समझ में आ जाएगा देखिए सबसे पहले हम लोगों ने इससे पहले भी ग्यापन दिये और आज भी ग्यापन पत्रे लेकर गए लगबग 400-500 की संख्या में बच्चे अकत्रित हुए ये अलग-अलग जगाओं से आए हुए थे एकत्रित हुए थे ये अच्छी संख्या मानी जाती है क्योंकि समाज का अधिकांश तह एक बड़ा वर्ग शांत बेठा होता है इस बात को मानते हुए कि हमारे लिए कोई उन लड़ेगा डेफनेटली इसमें कोई बुराई भी नहीं है क्योंकि अधिकांश तह बुद्धी जीवी लोग यही सोचते हैं कि उन्हें सब कुछ बनाए-बनाए मिल जाए और उसको सीधो खाले बाकी लोग महनत करें तो इसमें कोई बुराई नहीं है परन्तो मेरे लिए वे लोग वंदनी हैं जो लोग आज निकले दोपैर की धूप में वे लोग जिनोंने दोड़ भाग की पेदल मार्च गिया और अपने अधिकारों के लिए और अन्नी के अधिकारों के लिए लड़े देखें लड़ना शब्द थोड़ा सा ज़्यादा व्यापक हो जाएगा मैं एकदम संचिप्त आज की जो घटना करम उसको पहले बता देता हूँ गटना करम ये था कि 12 बजे के लगभग जीप्यों चोराई से हमने मोन मार्च किया फिर हम आयोग पहुचे आयोग पहुचने के बाद हमने शांतिमोन तरीके से बैठे वहाँ पर एक पेपर सॉल किया जब मेरे आयोग के अधिकारियों से बात हुई तो मैंने ये बात देखी कि वो हमारे शांतिमोन तरीके से हात्प्रव थे अचंबित थे कि इस तरह का भी प्रदेशन हो सकता है दूसरा जब उन्होंने खासकर सची महोदे ने इस बात को नोटिस किया जब उससे बात कर रहे थे और आपने वीडियो पर भी गोर किया होगा वो इस बात को बहुत ज़दा एड्मायर कर रहे थे कि बच्चे उनके सामने बेटके एक्जाम दे रहे हैं और ये बात मैंने जब उनके सामने रखी कि सर ये आपका कारे है एक्जाम लेना हम आपको याद दिलाने आएं कि ये आपका कारे है खेर मुद्दा ये नहीं है मुद्दा ये है कि हमने ग्यापन पत्र दिया और सभी बच्चों ने व्यक्तिक दिस्तर पर भी आविधन पत्र दिये कि नोटिफिकेशन को जल्द से जल्द लाया जाए अब प्रशन उड़ता है कि आयोक का जवाब क्या है तो आयोक की तरफ से जो माननी अधिकारी महदे थे उन्होंने मुझे कहा कि आपकी जो बात है दो दिन पहले भी आपने जो पत्र दिये थे उसको हम सही माध्यम से आयोक के सामने रखेंगे और आपके द्वारा आज जो ग्यापन पत्र दिये गए और बाकी जो आविधना है उसको भी हम सामने पटल पर रखेंगे प्रतियों की आव्यारतियों की आयोग करना बिग्यापन वर्स चे आगामी वर्स के एक जन्वरी के प्रतिपेक्ष में की जायती है जिनके कारण राज सिवा परिक्षा बर्स चे प्रतिपेक्ष में यह जानी होती है किन्तु बिग्यापन दिसंबर 2018 में नहीं आने के कारण तता आगामी मात पर आने पर प्रतियोगीयों की आयू करना एक चन बजे 2020 के प्रतिपेक्ष में किये जाने पर प्रतियोगी की बास्त्विक आयू से लगबग 11 माह तके अधिक अवस्ता में होगी जिनका नुक्सान पृतियोगियों को अफसर की कमी के साथ वास्तिविक आयू से पूर ही अधिक्तम आयू प्राप कर लेनी की रूप में समस्या समक्ष में आने की संभावना है। एक जैनवरी 2019 के परिप्रेक्ष में करने की मांग सिप्कार पड़ती हुए। प्रतियोगी अभियारतियों की हेतों को ध्वान में रखकर नेर्डर कर सीर्क मात्यपतिस लुद्सेवा भायू की राजिसेवा परिक्षा दो जारी किया जाओ है। आशार इवें विश्वास के प्रतियों कि आपका जो जगया पहुचा दिया जाएगा। वोटे वर्ड़ जो भी आपके इतमें अच्छी कारवाई होगी वह आयो तोरह की जाएगी। तैयारी करो विज्वाइपन कभी भी आ जाये। आप जाएगे। तो मेरा आपसे निवेदन है से और हम लोग यही कंसर्ण है कि हम लोग अपने अधिकारे के लिए प्रोटेस्ट करते रहेगे। आप लोग अपने जो ग्यापन दे दिया जिस पर कर वही चल रही है। तो इसलिए आप लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है। आप लोग अपनी तैयहारी पे द्यान दो। पेटा जो प्रशन मुझसे बूशते हो सर से बूशते हैं। सर मेरा आपसे यही जानना है। हम कही काइम से ऐसा देखती हुए आ रहे हैं। लोग से वायूब में। तो यह लापर भाई है कि पिछली बार भी एक्जाम दिया था तो कुछ कॉस्चन डिलीट किये थे। और अभी यह नॉटिफिकेशन में लेट हो रहा है। तो सर इससे उन स्टुडेंट के लिए बहुत ज्यादा दिक्कत आती है। कि नॉटिफिकेशन भी लेट हो रहा है। तो आप भी एवटाइशन से हमारे एक अनुशासन सीखने को मिलता है सर इससे। कि नॉटिफिकेशन आ जाता है तो तैयारी भी अच्छी होती है। तैयारी करो बेटा देखो। अभी तुम सरकार में बाहर हो ना इसलिए खैरम। अभी कल से आ जाओगे तो फिर बोलोगे कि अभी तैयारी में टाइम लगता है। परन्तु मेरे पूछने पर कि क्या अगले दो हफते में नोटिफिकेशन आ सकता है। उन्होंने कोई भी सकारात्मक जवाब देने से इंकार किया। ध्यान रखे इसका मतलब नकारात्मक नहीं। उन्होंने ये कहा कि ये मेरे छेतराइद देखकर से बाहर की बात है। मैं आपकी बात आयोके सामने रख सकता हूँ। जो कि जस्टिफाइड है। सबसे अच्छी बात क्या रही आज पुलिस प्रशाशन कासकर सेयोंगीता गंज CSP महोदया जोती मैं अंको मैं धन्यवाद देना चाहूंगा। परमार साहब पुलिस प्रशाशन ने काफी अच्छा कारी किया। उन्होंने मैं काफी सयोग किया। उनको धन्यवाद, इस्थानी प्रशाशन को भी मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूं और आयोग को भी। परन्तु, ध्यान दीजे, परन्तु, मुझे नहीं लगता कि 400-500 बच्चे एकत्रित होकर इतना बड़ा दवाव बना पाये हैं कि वो ना चाहते हैं भी नोटिवेशन निकाले। आयोग के पदादीकारियों ने मुझे बताया, या हमें बताया कि ओर भी कहीं कारक होते हैं, सरकार, प्रशाशन मिलकर इनने करती हैं। कि प्रत्यक सरकार लोग कल्यान कारी राज्जी में हम लोग रहते हैं वो हमारे लिए कारी कर रही है हमारे काम केवल यह है कि हमारे लिए एक मोका है एक अवसर है जो निकलता जा रहा है हमें अपनी बात वहां तक पहुचा नहीं मैंने व्यक्तिकित इस्तर पर भी और आज एक बड़े इस्तर पर ये कारी किया कुछ लोगों के आच्छे फमेशे आते रहते हैं उनकी मैं बिल्कुल भी परवा नहीं करता कि वो किस बारे में क्या सोचते हैं उनकी मैं बात बिल्कुल नहीं कर सकता मैं केवल ये कहना चाहता हूँ कि मैं अपने अधिकारों के लिए अपने बच्चों के अधिकारों के लिए विध्यारतियों के अधिकारों के लिए लड़ा और मैंने प्रियास किया वे लोग जो घर बेठे वे लोग जो अवसर कलाब, केवल अवसर कलाब लेना चाहते हैं, मुझे शर्म आती है उन लोगों पर, उनकी सोच पर, और वे लोग जो केवल कमेंट्स करना चाहते हैं At the end केवल में ये कहना चाहता हूँ, कि आज मेरा ये अंतीम प्रियास समाप्त हो गया है अगले 14 दिनों में नोटिफिकिशन आता है या नहीं आता है, या आपके भागी का, आपके किस्मत का, या आपके प्रियासों का परिणाम होगा मैंने अपने प्रियास किये, मैं होफ़ूल हूँ कि अगर मेरे प्रियास काउंटेबल है, तो इसका सगारात्मक परिणाम आए, मैं अपनी बात इहीं समात करता हूँ, आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना है, मैं अपने कारी पर अध्यन अध्यापन पुना लोडता मुझे केवल ये कहना है आपसे, कि मुझे उमीद ही जादा थी, क्योंकि ये संख्या जो 500 की थी, ये 5000 हो सकती थी, और अगर ये 5000 होती, तो हो सकता था 24 गंटे ये 48 गंटे में डोटिफिक्शन आपके हाथ में आता है, खेर मैं एक अंतिम सुजदा आपको दे रहा हूँ, यूट्यूब चैनल जो है, उसके नीचे एक लिंक दे रहा है, वहाँ पर ग्यापन पत्र है, आप उसे डाउनलोड करें, साइन करें, या फिर अपना ग्यापन पत्र खुद तयार करें, और MPPSC को वो रेजिस्टर डाक से भेजे, क्योंकि जो व्यक्ति अपने घर से अपन आइनको फालू करता हूं, कर्मने वादि कारस्ते, माफले शूक अदाचन, अर्थात, कर्म किये जा अफल तो कभी आपके हाथ में था ही नहीं, ना वो फल मेरे हाथ में है, ना वो फल आपके हाथ में है, पर अफसोस इस बात का है कि कुछ लोग कर्म करने को भी उत्सुक खोशी मुझे इस बात की अपने बच्चों के लिए और अन्य बच्चों के लिए जिन्होंने कर्म किया मैं सबी को तहे दिल से शुक्रिया अधा करता हूँ धन्यवाद